आगे बात करते हैं कि यह इस इस सिस्टम का जर्खन पर क्या आफ़ रहेगा तो अगर आपका बारी बारिश की बात की जाए तो जो चोविस तारिक है आज यह जो भारी बारिश आप नीचे वाले इमेज में देख रहे हैं यह जो से बोकारो अजामतारह कि एक लाकार करेंगे और कल की बात करेंगे में भरज बहुत बहुत बारे बारिए को ल से ओध ने और देख रहे हैं अब कुछ थोरे से जो उत्रपूर के भाग हैं वहाँ पे आपको येलो इलर्ट है हिवी वाग में का जिसमें आप देखरें कि सिंडेगा लुदा रांची खूटी बोकारो रांगर गिरीडी देवघर धनबार जामताड़ा है वहाँ पे आपको भारी बारिश की संभावना कल में बनी रहें और पर लिए और बारिश देखना को मिल सकती है से इस इलाकों में बादन चाहेंगे और पूछ व्यक्री बारिश की संभावना देखाई जाए है अब हवा की वार्णी विंड की वार्णी की बार्णी की बात करें तो आज सांब से लेके 26 तारिक सुबार तक में आप देखेंगे क आप देखने को मिल सकती है और आजिस समीट जो मद की राके हैं वहां 30-50 km परती घंटे की साफ से देखने को मिल सकती है तो यह 26 के सुबह के बाद से इस थी थोड़ी सी सुद्रेगी और जो मद है और दचिन शेत्र में कुछ हलकी बारिश आपको चबश में देखने को मिल सकती है और 27 से इस्तिती काफी ठीक हो जाएगा अठाइस से पूरा आपको साफ आस्मान खुला आस्मान असुस मौसम दिखने को मिलेगा तो कुल मुला की यह है कि जार्खन वासियों को खासकर जो कुलान अदक्सी जार्खन के लोग हैं थोड़सा सतरकता बढ़ते जो के लाइन है लेक्रिक लाइन है कुछ डिस्रप्शन उनका हो सकता सुके पूराने पेड़ भी कुछ हलके गिर सकते हैं तो इन सब को देखते हुए आप तो इसी सावधानी बढ़ते और आज में थोड़ता गर्जयों अधपात की भी इस्तिती रहेगी चोविस तारीक देर जाएगी और अठाइस से तो पूरा ही मौसम कि दों सुष्क और साफ देखने हुए धन्युक्त